राजा के नाम पत्र जिसे लिखा है मनुज कुमान पांडेन परमादर्नी है राजा जी समझ में नहीं आ रहा कि आपको किस विदी से पढ़ाम करूं की आदर प्रकट करने के सभी तरीके इतने पुराने और अपरियाप्त हो चुके हैं कि अब समय आ गया है कि पुछ नए तरीके खोजे जाएं ये क्या बात हुई कि उन्हीं घिसे पिटे तरीकों से आपके भी बंदना की जाए जिन तरीकों से पिछले राधा का विवादन किया जाता था मैं अपने अयोग्यती तरफ से बहुत शन्मिंदा हूँ कि आपकी बंदना का कोई ऐसा तरीका नहीं ढून पा रहा हूँ जो आपके तेजो मैं ड्यत्य प्रक्या नुकूल हूँ पर आप ये बात भी तो मानेंगे कि मैं आपके द्वारा ही सौपे गए दूसरे काम में पूरी तरह से लगा हुआ था तो काम पूरा हो गया है इस अपसर पर मैं आपके चरणों में हर सम्मर तरह से जुखा हुआ हूँ क्रप्या मेरा कोटी कोटी प्रणाओं फिकार करें और अपनी परम क्रपा इस दास पर बनाए रखें महा महीं आपको याद ही होगा कि आपने हमें किसानों की आत्मत्या के संदर हुए सही तत्कियों की कोज करने का आदेश दिया था आपके आदेश का दिन है और आज का दिन जिस बीच में हम पल भर को भी चैन से नहीं बैठे हम किसी थी ऐसे समस्या को हलके में कैसे ले सकते हैं कोटी applicable आपको परिशान कर दिया इसलिए हम सबने ठान लिया था कि हम इस समस्या की जड़ में मत्ठा डाल कर रहेंगे और आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि हमने मात्र दो साल, साथ महीने और अठारा दिन में ही समस्या के सभी संभव पहलों को खोड मिकाला है आप देखेंगे कि किसानों की आत्मत्या की समस्या उस रूप में कभी रही ही नहीं जिस रूप में दुनिया भर में प्रचारे की जा रही ही आप यह भी देखेंगे कि स्वान देश के भीतरी दुष्मनों का माया जाल अभी भी कितने भाणत तरीके से इस सब प्षाला हुआ है हम सबका मानना है कि इस माया जाल को चिन बिन करने की सामर्फें सिर्फ और सिर्फ आप में ये महा मही इस माया जाल को शीघ्र आतिशेग्र द्भस्त करें और अगर में उस विशर पर आने के अलमती देन जिसके लिए आपने आदेश दिया था यहां मैं संख्शेव में आयोग की कारे पराली और अभी निशकर्शों को आपके चरणों में रख रहा हूँ आयोग की अध्यक्ष की रूप में मेरी पूरी कोशिश है कि इस पक्त में मैं उन सब चीजों को कम से कम शक्तों में समीट पाऊँ जो की हमारी रिपोर्ट में दर्च हुई है ये रिपोर्ट कुल 10,113 प्रिष्टों की है साथ में करीब सावा लाग प्रिष्ट रिसल अपनों के गए है पर आपको हमारी मैनत का अंदाजा से प्रिपोर्ट के प्रिष्टों की संख्या सही नहीं होगा समय बचाने के लिए की गई हवाई यात्राओं, देश भर में ठेले हुए बोटलों के खर्चों तो तक इनायर पर दिये गए हलिकॉप्टरों के बिल भी आपको काम के प्रती हमारी मिष्ठा और मेनत के बारे में बनाई है आप देखेंगे कि आपके आदेश के मुपालब में हम पूरे देश में जूल ठाकते पिरे हैं इस बीच आपकी द्यावी ओर जा और हमें दिखाया गया विश्वास ही हमारी प्रेना के एक मास प्रूद रगे इस विश्वर काम करते हुए सबसे पहले हमारा ध्यान इस तक थे की ओर गया कि पात्य पुस्तकों में हम अपने बच्पन से इस बात पर निबंग लिखते हुए बड़े हुए है कि स्वर्ण देश एक क्रशिपधान देश है यानि कि एक ऐसी बात थी जिसे सब मानते थे कि स्वर्ण देश पिसानों का देश है यह कोई ऐसी बात नहीं थी किस पर गल्व किया जाए, पर पहले यह बात गल्व करने की मानी जाते थी. लोग इस बात पर गव करते थे कि वो किसान हैं, उनपर फिल्में बनाई जाती थी, उनकी तारीफ में कविदाएं लिखी जाती थी, यहां तक कि उनपर कुछ उपर्म्यास भी लिखे गए एक गूत्पूर राजा ने तो अपने नारे में उनको स्यानिकों के संकट शर्दिया, बताइए कि इतना सब को चोता रहा पर किसी ने ये जानने की कोशिश तक नहीं की, कि क्या स्वन देश सर्थमुझ किसानों का देश है, हमने अपने काम के शुरुआत इसी सवाल के साथ, तब अगला सवाल हमारे सामें ये खड़ा हुआ, कि हम किसान भला किस को कहींड़ें, क्या जिकने लोग खेतों मेंट गाओं में दिखाई देते हैं, सब के सब किसान ही है? दूसरे क्या किसान को इचाती है कि हम किसान के बेटे को भी किसान कहें क्या किसान की पत्नी को भी किसान माला जाता है आप सोचे कि वो तो उनको भी किसान माल ले रहे हैं जिनके पास जमींग कर बिस्वा तक नहीं है और फिर माल दीजे कोई किसान है ही तो क्या वो सिर्फ किसानी से पैदा हुई समस्याओं से परिशान होकर आपनत्या करेगा? क्या किसान अमर होकर आया है कि वो कभी मरेगा ही नहीं? महा महीन सच कह रहा हूं, ऐसे नजाने कितने सवालों से हम लंबे समय तक जूचते रहें? इन सवालों ने हमें चक्रव्यू की तरह चारों परफ से घेर लिया था. ये तो आपका प्रताब था कि हमने इस चक्रव्यू को हमेशा हमेशा के लिए धुस्त कर दिया. आप ही बताईएं, कि कितनी सीधी साधी बात है, कि जो इस दुनिया में आया है, वो एक दिन इस दुनिया से जाएगा भी. इसमें राजा बहला क्या करेगा? राजा कितना भी ताकतवर क्यों ना हो जाए, पर वमृत्यू को कैसे रोक सकता है? जो पैदा हुआ है, वो मरेगा ही, तो किसाध मज़़ूर मने से बना कैसे बढ़ सकते हैं? लेकिन नए समय की लेला अपरमपार. देशी विदेशी अकबारों ने किसानों की आत्मत्या की खबरों को इतनी प्रमृत्ता से छापने का आखिर क्या उपदेशे था? विदेशी अकबारों की नकल में इन अकबारों को अपनी विश्वस्नियाता का भी कोई खयाल नहीं बजा है. दुष्टों और दुष्मन देश के दलालों के सिवा भला ये कौन मालेगा कि स्वन्देश में किसानों का जीमन इतना कठिन हो गया कि उन्हें आत्मत्या करनी पड़ों नहीं है. इसके बावजूद ये आप ही थे जिसने समस्र की जड़ में पहुँचने की ठाने. आपने इसके लिए आयोग बनाया, आयोग में हमें नियुक्त किया, हमें प्रचूर, धन, राश्य और अस्रीमित अधिकार दिये और आदेश दिया कि तद्कार काम शुरू किया जाए. हमारे किसानों की जान बहुत ही कीमिकी हैं, इसे किसी भी कीमत पर बचाया जाना चाहिए. आप एक तरफ किसानों के समस्र से असुल जाने और उने बचाने के लिए परिशान हैं, तो दूसी तरफ अख़वारों में किसानों के मरने का हल्णा बढ़ता ही जा रहा है. इस हल्ले से स्वान बेश को बदनाम करने के सिवा और क्या हासिल कर लेंगे वो लोग? उपर के तमाम सवाल और इस सब चीजों को देखते हुए हमने टैथिया कि क्योंकि इन्हीं सवालों पर लिए आगे की सारी चांच दिकी है, इसलिए संदर्व में किसी भी तरह की ज़दवाजी खात अकू सकती है. ये किसानों के भविश्य का सवाल है, इसलिए हम इसी तरह की लापरवाही नहीं कर सकते हुए हमने टैथिया है कि सबसे पहले हमें इस बात का पता लगाएंगे कि इस देश में किसानों की वास्तविक संख्या कितनी है और उन्हें किसान माने जाने का आधार क्या है? हमने टैथ किया कि हम ये भी देखेंगे कि क्या हम प्रच्वित प्रूवाब रहु के आधार पर ये अधार बनाएंगे? कि इसके लिए हम अपने कुछ निल्दी आधार रस्तावित करेंगे? सबसे पहले हमने ये देखने की कोशिश की कि सत्वुष का किसान मोने का आधार क्या है? हमने किसानों कर बनी तमाम देशी विदेशी फिल्म में देखी किसानों को केंद्र में रख करके रचे गए साहुत को उल्टा पलता देश की पाठ्यबुस्तकों में किसानों की जो छबिया है और फिर से अठन किया और इन आधारों पर उनने किसानों की पहचान के कुछ बिंदुन अधारित के अतब हमने पाया कि जिसके आँखों में कीचड़ नहीं है, वो किसान नहीं है जो साथ कपड़ी पहनता है और अच्छा खाता पीता है वो किसान नहीं है जो रेल में स्लीपर से चलता है वो भी किसान नहीं है और एसी में चलने वाला तो किसी भी क्लीमत तक किसान होने की संभावना से ही रहे उसे जरूर किनी देश-विरोधी तत्मों से धन मिल रहा है अ अम्माह महीं, मैं चीजों पर इतना जोर इसले दे रहा हूँ कि स्वन्देश की राजधानी सबित तमाम जगों पर जो लोग किसान बनकर धर्ला प्रदेशन कर रही है, प्रदेश को बद्दाउं कर रही है, पर किसान नहीं है, बाकी चाहे जो भी हूँ इस पिनमाही राय के लिए माफ करें तो कहूं कि इन लोगों को पकरवा कर दंडा परेड कर आई जाए, तो ऐसी तमाम जानकारियां सामने आ सकती हैं, जिनकी रोश्टी में ये आयोग अपने रिपोर्ट को और बहतर बना सकता है इस जाज के दौरान मिश्वस्त सूतरों से हमें याद हुआ, कि ये वही लोग हैं जो देश को और इससे भी जादा महामाही को बनाम करने के लिए दुश्मनों से मिले हुई है, यही बार कि तमाँ अकबारों के लिए भी कहने जाए लिए, आपको तो पता ही होगा कि पसनों को खेतों में ही चड़ा दे रहा है, तो मेहने से तयार की देई पसनों में आग लगा दे रहा है, तो सबजियों और सड़कों से फलों से सड़क पात दे रहे हैं, कि उन्हें मुस्त बांख रहे हैं, हुजूर, यह असंभव सितियान, कुछ भी हो जाए पर जला सकता, वो अपने पून पसीने की कमाई को खेतों में पानी भर कर नहीं जला सकता, और अगर वो इतना ही लिपन्न है, तो खेतों में पानी भरने का पैसा आपनी तहां से आ रहा है उसके पास, हुजूर, कहने की इजासत दे तो कहूं, कि सच्चा किसान खुद को भरे जला ले पर अपनी फसर को नहीं जला सकता, और आप तो जानते ही हैं, कि एक भी किसान में खुद को जला कर आप नहीं की, खबरों के नुसा जिनोंने की, वो या तो पेडों से लटके हैं, या भिरों ने की नाशकों का उप्योग किया है, दरसल बहुत सारी भी हमस्तितिय उने बिलकर इस समस्य का निर्मान किया है, जिसके पास जमीन ही नहीं है, वो किसान में खुद किसान में आप मत्या की, ये गलट चलट है, हमें इसे खब्ल करना चांदी, क्या सरकारी नौकरियों में ऐसा किया जा सकता है, कि नौकरी कर रहे हैं परति कि परिवार का कोई करें, तो उसे सरकारी नौकरी से जोड कर देखा जाए, आप पाएंगे कि हमारा मद्यवार की इस नामने में कितना उदार है, कि उसमें अब तक ऐसी कोई मांग नहीं, अगर हम में किसान आप मत्याओं की संदर्व में इस तरह की सितियों को बढ़हवा दिया, तो कल को प्रध्या नाकशत करना जहता हूं, वो किस हद से है किसान जो किसी और के खेत को अधिया लेकर खेती कर रहा है, इस तरह से तो सारे गिरागर मकान मालिक बन जाएंगे, सोचिए, कितनी अराज़क्ता पैदा होगी ऐसी सिति में, ऐसे ही जो पक्के घर में रहता है, वो किस किसान हुआ, जो मिट्टी की घर में नहीं रह सकता, वो मिट्टी में लगपत हो कर खेती बला कैसे करेगा, इसी तरह से जो जीन्स या दूसरे आज़ोमी कपड़ी पहनता है, धूप का चश्मा लगाता है, नीजी अस्पतालों नहीं नाच के ले जाता है, वो भी किसान न समयाद है कि हम एक साथ भाजक रेखा खीचें कि कौन के साथ है और कौन के साथ नहीं, यह लोग किसान बनकर हमें दिग्ध्रमित करते हैं, पर हम जानते हैं, महा महीन की बाकी कुछ भी हो संभव, पर आपको दिग्ध्रमित करना असंभव है, और यहीं पर मैं आपसे वो जो मैं बस आप से ही कह सकता क्योंकि उसे समझने की सामर्थ किसी और में नहीं महा महीं सौ बातों की एक बात यह है कि जो आत्मत्या करता है वो किसी भी कीमत पर किसान लें मैंने आपको पहले ही बताया कि इस सिल्चले में हमें किसानों पर लिखी हुई कहानिया, कविताओं और पर्म्यासों का भी अधिय लिखिया हमें बड़ी संख्या में और फिल्में भी देखी जो किसानों को खेंट मेरत कर बनाए गई है इस अंदे हमको कहीं भी आत्मत्या करते हुए किसान को पेखने को नहीं देखी दारन के लिए भारत के मशूर कथाकार बूशी प्रेमचंग की कहानों पूस की दाख को ले ले तो कहानी में हलकु की पूरी पसर चरली जाती है पर आत्मत्या नहीं करता बलकि अपने कुट्टे से लिपटकर सो जाता है अधिक कुछ भी करेगा पर आत्मत्या नहीं करेगा अब मुझी प्रेम चंग जी के लिए उपन्याज गोदान से उधारण ले तो होड़ी कर्ज में दूप जाता है काये नहीं खरीद पाता, मज़़ूरी करता है पर आप मत्या नहीं करता बल्कि मरते समय गोदान करता है क्या समय था वो और आप क्या समय आ गया है मैं समझता हूँ कि अगत तक आप समझ चुके होंगे कि किसाल आत्मत्या की बात खुरापाती दिमाबों की उपज है जिने दुश्मन देशों की शेह में नहीं है आप जानते ही हैं कि दुश्मन देश हमारे गौरव शामी तिहास से जलते हैं वे हमारी सम्रद्धी से जलते हैं वे हमारी सामरिक ताकत से जलते हैं और तो और अब वो इस बात से भी जलते होंगे कि उन्हें ऐसा प्रतावी राजा क्यों नहीं मिला इसलिए हमने इस मसले पर भी गौर किया कि अगर किसान आत्मत्या नहीं कर रही है तो जो मर रही है वो है कौन? वो अगा कि कौन है जो आत्मत्या पर आत्मत्या किये जा रहे हैं? हमने पता लगाया तो पता चला कि इनमें से अनेक वे लोग हैं जो इश्कवाजी में नाकाम होकर अपने जीन से निराष्ट है। आप जानते ही हैं कि प्रेम में जान दे ना और लै ना स्वन देश की गौरवशाली परमपरा रही है। हम जान बुझ कर ऐसी सित्या करते रहे हैं कि वह उनके प्रेम नाकाम हों और प्रेम में जान दे कर वे इस गौरव शाली परंपरा को आगे बाए है तो जब कभी हमारी किसी चूप की वजए से उनके प्रेम कामियाब होने की तरह बढ़ते हैं तो हमारी पूरी कोशिश होती है कि उनकी जान लेकर उनके प्रेम को मतले प्रेमियों की आपमत्याइन हमारा गौरव है तो देश के बाहरी और भीत्री दुश्मन जो हमारे देश की सब्रताव सस्कति से जलते हैं जो महा महीं के टेट से जलते हैं विस्वान देश को और साक्षा इस तो अने देश स्वरूप आपको बर्दाम करने के लिए इसे किसालों या बेरोजगारों की आपमत्या के रूप में प्रचालिद कर रही है हमें इन विरोथियों से साथान रहना होगा और इन पर अल्कुष लगाना होगा आपमत्याओं की एक और बज़ा है इसलिए मैं बड़ी शर्म के साथ इसे आपके सामेर रख रहा हूँ अध्रूनी सूत्रों से पता चला है कि आप नत्या कर रहे लोगों में एक बड़ी संख्या उन लोगों की भी है जो लपुनसक्ता ही वजह से अपनी बीडियों को मूँ नहीं लिखा पा रहे थे नपुनसक्ता कि इतनी बड़ी समस्या ही आप जानते ही है प्रेम के शाचाली उसे लेकर गली मुहलों की दिवालों तक आप देख पाएंगे कि देश की सबसे बड़ी समस्या नपुनसक्ता ही है यह इसमें भी बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि विधर्मी लोगों के साथ ऐसा नहीं है नगुन सकता है इसमें भी हमारी राष्ट्य समस्या मानी जानी चाहिए क्योंकि इस से जनसंख्या संतूनन लगातार नगाथवित हो रहा है स्टोर्ण देश और इसके इश्यों से लूप राजा यानि आपसे प्रेंग करने वाले लोग कम हो रहे हैं और विधर्मी और देश को कमजोर करने में लगे लोग लगातार बढ़ नहीं मेरा विल्म रणोद है कि आपको इस समस्या को गबीता से लेते हुए तुरंत इस पर एक आयोग बैठाना चाहिए हाँ आप चाहें तो मैं यह महतकूर्ण विम्मेदारी अवे सरपर लेने के में तयार हूँ मैं फिर से आत्मत्या की तरफ लोटता हूँ तो बजया जो भी हो पर यह तो हमने भी पाया कि लोग बड़ी संख्या में आत्मत्याइं कर ज़कों और यह भी कि इससे स्वर्ण देश की बड़नामी होती है यह ऐसी चीज है जिसे हर हाल में रोका जाना चाहिए या फिर इसका रूप बड़ना जाना चाहिए मेरा सुझाओ है कि हमें आत्मत्याओं को धावनिक रूप देनी कोशिश करनी चाहिए अगर हम ऐसा करने में काम्याब हो गए तब आत्मत्या करना गौरफ की बात मानी चाहिए आपसे वैदर कौन जानता है कि हम धर्म प्राण देश है धर्म के लिए जान देने और लेने तोनों के लिए हमेशा तया रहते है यह बात प्रजा में और अच्छी तवरे से फहलाई जानी चाहिए लोगों को बताया जाना चाहिए कि किसी भी परसिती में आत्मत्या कायता है पर धर्म के लिए या धर्म स्वरूप राजा के लिए जान देना बहारूरी है और जान देनी की सिती बने ही तो वे धर्मियों से लड़ते लड़ते मर जाना चाहिए ताकि पेर से लटक कर या जहर दा करें मैं जानता हूँ कि आप ये बात मुझसे भी बेटर तरीके से समझ रहे हुए दूसरी बात ये कि हमें उनक बारों, संस्थाओं और लोगों पर नज़र रखनी चाहिए जो तथा कतिर किसान आपनत्याओं के बारे में लगाता ख़बर लिखते या चापते हैं या अंगे तरीके से इस तरह की ख़बरों को पचारित या पसारित करते हैं इनके देशी विदेशी संपर्कों पर भी हमें नज़र रखनी चाहिए हमें इन लोगों को कहीं आने जाने पर रोग लगानी चाहिए और इन पर लोगों को आपनत्या के लोग साने का आरोग लगाता का मुकर्मा चलाए जाना चाहिए जो सवस्थाइं विदेशी पैसा लेती हूँ, कभी अधीक में ले चुती हूँ या निकत भविश में लेने वाली हूँ उन सब पर विदेशी मदद से लोगों को देश दोग के में उकसाने का मुकर्मा चलाएगाना चाहिए यह बहुत ही खदरनाग लोग हैं इन्हें किसी भी कीमत पर काराढार में होना चाहिए हमें यह भी देखना चाहिए कि यह लोग या इन में से कुछ लोग पिछले राजपरिवार के कृपा पार्ट तो नहीं है ना भी हो तो हम झालियो करी सकते हैं इससे प्रजा में आपके प्रती आगार धरोसा बना रहेगा अंत में मैं पूरी जिम्नदारी से एक और बात कहना चाहता हूँ यह सच है कि जागतर किसान आत्मत्या है फर्जी जैसा कि मैंने उपर सावित किया कि जोवे किसान ही नहीं है तो उनके आत्मत्या हो किसान आत्मत्या का नाम देना साविशी लोगंपर कारणाम आयं पर महा मही हमें कुछ फटना है ऐसी भी मेरी जहां आत्मत्या करने वाले सब्मूशी किसान थे हम उनके बारे में जानता स्पद रह गये हैं क्योंकि अगर एक भी किसान कहीं मरता है तो उसकी विमजारी हमारे दयार वह परोपकारी राजा बराती है। और हम क्या जानते नहीं कि आप किसानों के लिए कितने चिंते ठेहते हैं। तब ही तो आपने यह आयोग बनाया है। कोटेल और साज़शी लोग कुछ भी कहीं पर हम जानते हैं कि आपने किसानों को असीमें सुविधाय दे रखी है। इसके बावजुद अगरेग भी किसान आत्मत्या करने के लिए विवश हो रहा है। तो इसका मतल यह है कि खेदी करना बहुत ही पदरना काम हो गया है। यह आयोग भी इसी नतीजी पर पहुंचा है। ऐसे में जरूरत है कि स्वर्ण देश की प्रजा के हिप में तुरंथ ही कुछ कड़ी कदम उठाये जाएं। आपने मुझे जो दिर्मेदारी दी है उसका पारण करते हुए मैं कुछ सुझाव आकशी चर्णों में रखना चाहता हूँ। आयोग का पहला सुझाव यह है कि महामेहिं को तकार बभाव से किसानों के खेदी करने वर्मतिबंद लगा देना चाहिए। हम आपने प्यारे देशवासियों की जान जो कि में नहीं डालना चाहते। यह कैसा कदम है जिसके लागू होते ही किसान आपना होता है कि समस्या हमेशा के लिए समात हो जाएगी। किसानों को तुरत ये कदम भले ही करवा लगे और जल्दी ही वे इस पैसले को वैसे ही सराएंगे जैसे कि आपके पिछले कड़े पैसलों को सराते आये। अब सवाल ये है कि जो किसान खेती नहीं करेंगे तो स्वाइंदेश की प्रजाते का पेट कैसे भरेगा और हम उस जमीन का क्या करेंगी जो खेती ना करने से खाली पड़ी रहेगी। महार महीं हमारा दूसरा तुझाओ ये है कि आपको किसानों से उनकी साली जमीन ले लिनी चाहिए। किसानों को तुरंट बुरा जरूर लगेगा पर वे चल्दी इस बात को समझे नी कि जमीन रखना कितने खत्रे की बात थी। और वो खत्रा उन पर से हमेशा के लिए तल गया है जो आत्मत्या के लिए उनकी सिरों पर मंट्राता रहता था। ऐसा करने से हमें बड़ी संख्या में लोग मिलेंगे जो स्वयन देश के नवनिर्मान की नीट की एट बनेंगे। खेदी जैसे अरुत पादक काम से मुख्यो करूपी सारी उज़ा देश के नवनिर्मान में लगेगी तो आप सोचिए कि आपका ओप्यारा स्वयन देश जिसके उठान के लिए हमेशा चिंतित रहते हैं। कितनी जल्दी सत्मुष के स्वयन में बदल जाएगा। हमारा तीसा सुझाओ ये है कि किसानों से ली गई सारी किसारी जमीन आपके प्रिये धन्ना सेट को सौंप दी जाए। और उनसे अरूत किया जाए कि वे किसानी का दाइत भी अपने उपर ले रहे। हमें पूरा भरोसा है कि स्वयन देश के हिप में वो ये जिम्यदारी ची उसी तरह से सबहा लेगी जिस तरह से आपकी दीवरुई दूसी जिम्यदारियें सबहाद रहें। हमें पता है कि ये जोखिन का काम है तो धन्ना सेफ के कंधे पूरी तरह से समर्थ हैं उन्हें आपका भी पूरा समर्थ है और विश्वास हासिल है ऐसी स्थिति में वे हर हाल में सपर होंगे इस अंदर में हमारा चौथा और आखिनी सुझाव ये है कि धन्ना सेफ जी को जमीन के साथ साथ एक बड़ी राशी खेटी के बढद में ली जाए जिससे कि वो जमीनों को नई तरह से वेवस्तित कर सके और अत्याधूनक तरीकों से खेटी की शुवास कर सके महा मिए हमें पूरा परोज़ा है कि इस तरह से हम किसानों से जुड़ी सभी दरने की समस्याओं से अबेशा के लिल मुक्ती पालेंगे इतना ही नहीं इससे बहुत बड़ी संख्या में नई रोज़दारों का सजन भी होगा जिनके सामक के लिए खेती आदर बन नहीं है वे धन्ना सेट के नहीं नौपरी कर सकते हैं ये कितनी कमाली की बात होगी कि वे खेती भी करते रहेंगे और उनके ऊपर किसी भी तरह का जोखिब भी नहीं रह जाएगा कितना सुखी होगा तद हमारा प्यारा स्वन्ड देश मैं तो उस दिल करने से अभी से हलादित हो रहा हूं। रोमांच के मारे मेरा रोम रोल खड़ा हो रहा है। मुझे इस बात से भी रोमांच हो रहा है कि आपकी क्रिपा और विश्वास के पर सरूप मैं अपने प्यारे स्वारे घेश के पती कुछ कर पा रहा हूं। अभधमन्थ आपकी ए क्रिपा मुझ पर हमेशा बनी रहे। आपके चरणों का दाखन दास बेश प्रेविशन मा अठ्यक्ष पिसान आठत्या आयोग। शत्यों। शत्यों।